बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अकॉर्डिंग टू मी हैशटैग Ayesha के साथ मैं हूँ Ayesha Shiraz. Guys very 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 good morning. आज मैं बनाने जा रही हूँ gobhi ka parratha, जो कि सर्दियों में बहुत ही कॉमन है, हर घर में खाए जाते हैं। ये बनाने भी बहुत इजी हैं। मैंने सिंपल गंदम का आटा जो रेगुलर रोटी चपाती के लिए यूज़ होता है उसको लेके उसके दो चार पेड़े बनाए हैं छोटे छोटे साइज़ के। दो पेड़े एक पराठे में यूज़ होंगे, ठीक है। इनको अच्छे से छोटे छोटे साइज़ में थोड़ा सा पतला पतले किनारों के साथ बेल के उसमें मैं गोभी की एक पैटी बना के हाथ से उसको स्प्रेड करूँगी। गोभी जो हम यूज़ कर रहे हैं वो सर्दियों में घर में जो गोभी का सालन बनता है रात को और जो नेक्स्ट बच जाता है उसको नाश्ते में, पाकिस्तान में तो हर घर में उसको gobhi ka parratha बनाने के लिए अक्सर यूज़ किया जाता है। तो ये वही गोभी का सालन है, इसको मैंने gobhi ka parratha में as material as filling use किया है। अब इसके ऊपर जो दूसरा पेड़ा बेला था उसको मैंने लगा के चिपका दिया हाथ से। मैंने चूँकि एक हाथ से कैमरा मोबाइल होल्ड किया हुआ है तो इसलिए ये थोड़ी टेढ़ी मेरी है, अदरवाइज़ जब मेरे दोनों हाथ फ्री होते हैं तो ये बहुत प्यारी शेप में गोल मटोल होती। इसको देसी घी में बनाएंगे। एक पराठा हम देसी घी से, दूसरा मक्खन से बनाने वाले हैं। गाइस मेरा पराठे बनाने वाला चिमटा जो है प्लास्टिक का था, वो मैंने अंडा या पता नहीं शायद कटलेट्स फ्राई कर रही थी तो ऑयल ज़्यादा गर्म था तो वो मेल्ट हो गया ऑयल में। तो अभी दोबारा नया लेने के लिए बाज़ार जाना है और बाज़ार जाने के लिए मेरे बहुत ज़्यादा चीज़ें आने वाली हैं, लेकिन सुस्ती बाज़ार जाने को दिल नहीं करता तो गुजारा कर रही हूँ। इसलिए मैं हाथ या फोक यूज़ कर लेती हूँ, कभी कभी छुरी यूज़ कर लेती हूँ, नाइफ़ यूज़ कर लेती हूँ, कभी स्पैचुला यूज़ कर लेती हूँ। आप लोग चिमटे से भी इसको बना सकते हैं। हाँ जी, दोनों साइडों पे देसी घी लगा के हम इसको पका रहे हैं। अब लास्ट लास्ट में हम अंडे को बीट करके उसमें आप नमक और काली मिर्च डाल के बना सकते हैं अगर आपको स्पाइसी चाहिए। लेकिन चूँकि मैं अहमद मुज्तबा के लिए अंडे वाला बना रही हूँ तो अहमद मुज्तबा को स्पाइसेस नहीं पसंद, तो मैं सिंपल इसमें थोड़ा सा सॉल्ट स्प्रिंकल करके इसको बीट करके पराठे पे इसको स्प्रेड कर दिया है। और अब इसको इसकी साइड चेंज करके पराठे की इसको दबाऊंगी। चिमटा होता तो बहुत अच्छे से ये इसके साथ चिपक जाता, लेकिन चिमटा चूँकि मैं जला बैठी हूँ और नया लेने जाने की हिम्मत नहीं हो रही बाज़ार जाने की, तो मैं इसको छुरी से दबाने की कोशिश की है, जिसके नतीजे में मेरा कुछ अंडा जो है वो पैन के साथ चिपक गया और पराठे से जुदा हो गया। अच्छे से हर एंगल से हम अपने पराठे को पकाएंगे, ठीक है। ये अंडे वाला तो हमारा रेडी हो चुका है। अब मैं अपने लिए सिंपल और बटर वाला पराठा बनाऊंगी। ये अंडा और देसी घी वाला अहमद मुज्तबा इसको एंजॉय करेगा।
हमारा सुपर डुपर gobhi ka parratha अंडे की लेयर के साथ तैयार हो चुका है। मेरी इस पे नीयत ख़राब हो रही है, लेकिन ये अहमद मुज्तबा का है तो हम अपने लिए दूसरा तैयार करते हैं। इसको ब्रेकफास्ट और लंच में फ़िनिश करना है। हाफ वो मुझे पता है, हाफ ब्रेकफास्ट में हाफ लंच में लेगा। अब बारी है हमारे अपने बटर पराठा की। देसी घी सम हेल्थ इश्यूज़ की वजह से अहमद मुज्तबा की मामा यानी कि मैं नहीं खा सकती देसी घी, तो मैं बटर खाने पे मजबूर हूँ। बटर एनीवेज हमारे दोनों पराठे गोभी के बटर और देसी घी के साथ तैयार हो चुके हैं। Hope you guys like my video and my parathas too. If you guys like then don't forget to subscribe my channel. मुझे Ayesha Shiraz को इजाज़त दीजिए। अनटिल नेक्स्ट वीडियो, अल्लाह हाफिज़, टाटा, बाय बाय।